मार्स का एक और दिन और एक और IPO इन फैक्ट चार यां पांच कम्पनीज का IPO एक साथ ओपनेच सब्सुप्शन लिए इस खारण से वे नीट टू पिक पूर कैफ़ली के कौन से IPOs में अपलाए करें और कौन से ऐसे IPOs हैं जिनको हम अवाइड कर सकते हैं आज हम डिसकास कर रहे हैं एक और मच अवेटेड IPO के बारे में इंडिया की लीडिंग मोबाइल गेविंग कम्पनीज में से एक नजारा टेक्नोलोजीज लिमिनेट अपना IPO लेकर आए हैं नजारा टेक्नोलोजीज में राकिये जुन जुन वाला जो के arguably इंडिया की सबसे prolific investor हैं उनका भी stake है आज के वीडियो में हम नजारा टेक्नोलोजीज के बिजनिस के बारे में बात करेंगे इनके financials पर एक नज़र डालेंगे और साथी साथ में आपको ये भी बताऊंगा कि इस IPO में आपको अप्लाइ करना जी है या इससे दूर रह सकते है So do keep watching this video till the very end अब हमारे बिंगॉली विविवर्स बिंगॉली सब्टाइडल को option सेलेक कर सकते है आगे बढ़ने से पहले एक सेकेंड ले और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें for many more such informative वीडियो मैं हूँ गॉर्सेट और आप देख रहें Z Funds नजारा Technologies Limited का IPO सब्स्रिप्शन लिए 17 मार्श 2021 से लिकर 19 मार्श 2021 तक open है लेकिन IPO की बात करने से पहले आए कंपनी के बिजनेस पर एक नज़र डालते है कंपनी का निर्मान 1999 में हुआ था मुबाइल गेमिंग के तीन में वर्टिकल्स है कंपनी के सबसे पहला तो है गेमिफाइड अर्ली लर्निंग कंपनी अप किडोपिया के माध्यम से 2-6 साल के उम्र के जो बच्चे हैं उनको गेम्स के थुरू अर्ली लर्निंग प्रवाइड करते हैं इसमें कई सारे सब्जेक्स जैसे माधमाटिक्स, लैंग्विजज़ और जनरल नॉलिज़ एक फन वे में कवर किये जाते हैं किडोपिया एक सब्स्क्रिप्शन बेस्ट अप है नजारा टेक्नोलोजीज के बिजनिस का दूसरा वर्टिकल e-sports है Nordwin Gaming जो के साथ एशिया की लीडिंग e-sports कंपनी है उसके दुरू कंपनी नैशनल और इंटरनाशनल e-sports tournaments और्गनेज़ करवाती है इसके साथ साथ नजारा टेक्नोलोजीज अल्सो ओन स्पोर्ट्स कीडा जो की एक बहुत ही पॉपिलर स्पोर्ट्स न्यूस लिबसाइट है नजारा टेक्नोलोजीज के बिजनिस का तीसरा वर्टिकल मोबाइल गेम्स का है इसमें कंपनी दोनों free play games और real money games ओफर करती है कैरम क्लैश और World Cricket Championship जैसे सिद्ध गेम्स इसी कंपनी की पेशकर्षे है नजारा टेक्नोलोजीज डिफरेंट सेग्मेंट में ओपरेट करती है सब्स्रिप्शन बेस बिजनिस, e-sports, gamified early learning और real money gaming कंपनी का maximum revenue सब्स्रिप्शन बेस बिजनिस से आता है जहां कंपनी फर्स टाइम मोबाइल गेमर्स को टार्गेट करती है For the six month period ending 30th September 2020, 71.03% revenues कंपनी के सब्स्रिप्शन फीस से आये थे चलिए कंपनी के competitive strengths को देखते है नजारा टेक्नोलोजीज इंडिया के leading e-sports कंपनी में से एक है कंपनी के पास एक wide range of products है across mobile gaming and early learning कंपनी जोग्राफिकली भी well diversified है कंपनी की leaders से बहुत strong है और कुछ बहुत ही renowned investors जुड़े हुए हैं कंपनी के साथ कंपनी का business model ऐसा है कि इसमें ज़्यादा assets नहीं लगते चलिए नजारा technologies के पिछले कुछ सालों के financials पर एक नज़र डालते है कंपनी ने पिछले तीन सालों में revenue growth बहुत ही solid दखाई है 2017-2018 में कंपनी का total revenue 182 करोड रुपे का था अगले दो सालों में बढ़कर ये 2019-20 में 262 करोड रुपे से उपर का हो गया इन फार्ट कंपनी को पिछले साल lockdown से बहुत ही फाइदा हुआ क्योंके कई नए users add हो गए कंपनी का revenue for the 6 month period ending 30 September 2020 अल्रेटी 207 करोड रुपे से उपर का था ये तो होगे कंपनी की business और financial details अब specifically इस IPO की बात करते है IPO में total approximately 52,94,000 shares issue किये जा रहे हैं ये सारे ही shares offer for sale method के थूँ हैं यानि existing shareholders अपना stake बेच रहे हैं IPO में जो shares offer किये जा रहे हैं इनकी face value 4 रुपे की है लेकिन IPO के लिए इनको एक premium पर बेचा जा रहा है IPO के लिए price band 1100 रुपे से लेकर 1101 रुपे का रखा गया है इस हिजाब से total IPO की value approximately 583 करोड रुपे की बनती है अगर आप इस IPO में apply करना जबते हैं तो minimum 1 lot लिए apply करना पड़ेगा इस case में 1 lot 13 shares का है यानि आपकी minimum investment 14,313 रुपे की होगी आप maximum 13 lots के लिए यानि 179 shares के लिए इन इस case आपकी investment 1,86,079 रुपे की होगी चलिए IPO का timeline देखते हैं IPO की open और close date 17 और 19 मार्च 2021 की है basis of allotment 24 मार्च को किया जाएगा और refund initiation और as-bar unblocking 25 मार्च होगी आप shares का credit अपने DMAT account में 26 मार्च सक एक्सपेक्ट कर सकते हैं shares की listing date 30 मार्च की tag ही गई है IPO के register link in time India private limited है अगर आप अपने application का status चेक करना चाते हैं तो हमने मीचे description में IPO page का link दिया है उस पे click करके आप 24 मार्च के बाद अपना application status चेक कर सकते हैं finally अब decision time क्या इस IPO में apply करना चाहिए company अपने segment में leader है और पिछले कुछ सालों में revenue growth बहुत ही solid दखाई है कुछ market investors already company के साथ जोड़े हो है also mobile gaming as an industry के लिए आगे potential बहुत ही बड़ा है Nazara Technologies का grey market premium as of 30 in March 7500 रुपे का चल रहा है तो all in all ये एक अच्छी investment लगती है मैं personally तो इस IPO में apply करूँगा आप अपना decision लेने से पहले ज़रूर अपने financial advisor से discuss करने है अगर आपके और कोई भी सवाल हो या comments हो तो नीचे देखे comment section में या फिर हमारी website zfunds.in पर लिखें इस वीडियो को like करना और हमारे चैनल को subscribe करना ना भूले Thank you for watching ZFunds